हरे कृष्णा, richaastrovision में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत। आज हम फिर से एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात करने वाले हैं और वो है manasnakshatra. कि manasnakshatra के एनालिसिस से हम किस तरह से जान सकते हैं कि हमारा माइंड जो है वो कैसे काम करता है, डिफरेंट सिचुएशंस में, डिफ़िकल्ट सिचुएशंस में वो कैसे रिएक्ट कर सकता है। और इसके साथ ही अगर हमारे जीवन में किसी ना किसी बात को लेकर निरंतर Mental Tension बनी ही रहती है, एंग्जाइटी या डिप्रेशन जैसे इश्यूज़ हमारे जीवन में हैं, तो हम किस तरह से उस सब से बाहर निकल सकते हैं, उस सारी स्थिति को समझकर। तो ये सब जानने में manasnakshatra का एनालिसिस हमारी बहुत मदद कर सकता है और manasnakshatra से संबंधित रेमेडीज़ भी हमें बहुत अच्छे रिजल्ट दे सकती हैं। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे कि manasnakshatra आखिर है क्या। तो देखिए, हमारे जन्म के समय चंद्रमा जिस भी नक्षत्र में प्लेस्ड होगा वो हमारा जन्म नक्षत्र माना जाता है और उस नक्षत्र से जो भी 25वां नक्षत्र होगा वही हमारे लिए manasnakshatra माना जाएगा। और ये जो manasnakshatra है ये सभी व्यक्तियों के लिए अलग-अलग हो सकता है। तो मान लीजिए किसी व्यक्ति का जन्म भरणी नक्षत्र में हुआ है तो उत्तर भाद्रपद नक्षत्र उसके लिए manasnakshatra माना जाएगा। तो manasnakshatra की रेमेडीज़ जो हैं वो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंस रखती हैं और इसके विषय में हम जानेंगे वीडियो में आगे चलकर। तो देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि जीवन में सक्सेस को पाने के लिए मेंटल स्ट्रेंथ का होना बहुत ज़रूरी है और अगर मेंटल स्ट्रेंथ है तो व्यक्ति जो है वो विपरीत परिस्थितियों में, डिफ़िकल्ट सिचुएशंस में भी स्ट्रगल करके अपने गोल को अचीव कर ही लेता है। और दूसरी ओर अगर मेंटल स्ट्रेंथ नहीं है तो और अगर व्यक्ति के जीवन में किसी न किसी बात को लेकर सीरियस टेंशन बनी ही रहती है, एंग्जाइटी या डिप्रेशन जैसे इश्यूज़ हैं, तो सामने अपॉर्चुनिटीज़ के होते हुए भी व्यक्ति उस समय जो है उसका फ़ायदा नहीं उठा पाता और सफलता से वंचित रह जाता है। तो इस तरह से मेंटल स्ट्रेंथ को समझने के लिए जैसे चंद्रमा की प्लेसमेंट को जानना बहुत ज़रूरी है कि हमारे बर्थ चार्ट में चंद्रमा किस हाउस में है, किस राशि में है, किस नक्षत्र में है, तो उसी को आगे फर्दर समझने के लिए चंद्रमा जिस नक्षत्र में है उस नक्षत्र से 25वां नक्षत्र जो कि मनस manasnakshatra माना जाता है, उसका एनालिसिस जो है और भी अधिक ज़रूरी है। मनस का अर्थ है माइंड यानी मन, और अगर हमारे जीवन में निरंतर Mental Tension बनी रहती है, एंजाइटी और डिप्रेशन जैसे इश्यूज़ हैं, तो manasnakshatra का एनालिसिस जो है वो और भी ज़रूरी हो जाता है। तो manasnakshatra के एनालिसिस में कुछ एक बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखे जाने की ज़रूरत है। तो सबसे पहले तो ये देखा जाना चाहिए कि जो manasnakshatra है हमारे चार्ट में, उसमें कोई भी ग्रह प्लेस्ड ना हो, क्योंकि जो भी ग्रह manasnakshatra में प्लेस्ड होगा वो हमारे थिंकिंग पैटर्न को, हमारे थॉट प्रोसेस को बहुत गहरे से प्रभावित करने की स्थिति में हो सकता है। और उसके बाद हमें ये देखना है कि कोई भी मैलेफिक प्लैनेट जो है वो manasnakshatra में प्लेस्ड ना हो। मान लीजिए कि manasnakshatra में किसी व्यक्ति के बर्थ चार्ट में केतु ग्रह अगर प्लेस्ड है और उसके ऊपर मैलेफिक एस्पेक्ट्स भी हैं, तो उस स्थिति में व्यक्ति के जीवन में निरंतर Mental Tension और एंजाइटी जैसे इश्यूज जो हैं वो बने रह सकते हैं। फियर जैसी सिचुएशन जो है उसके मन में बनी रह सकती है। और इसी तरह से अगर मान लीजिए किसी व्यक्ति के चार्ट में मंगल ग्रह जो है वो manasnakshatra में प्लेस्ड है और उसके ऊपर मैलेफिक एस्पेक्ट्स भी हैं, तो उस स्थिति में व्यक्ति के जीवन में एग्रेशन और फ्रस्ट्रेशन जैसी स्थिति जो है वो अक्सर बनी रह सकती है। तो इस तरह से manasnakshatra के एनालिसिस में हमें बहुत सी बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और इसी तरह से जब भी किसी मैलेफिक प्लैनेट का ट्रांजिट manasnakshatra के ऊपर से हो, उस समय भी हमें बहुत सावधानी बरतने की बरतने की ज़रूरत है। मान लीजिए शनि राहु जैसे ग्रहों का ट्रांजिट जब भी manasnakshatra के ऊपर से होगा, उस समय व्यक्ति के मन में जो है डिससेटिस्फैक्शन, डिस डिसअपॉइंटमेंट जैसी सिचुएशन जो है वो बन सकती है। और इस सारी स्थिति के दौरान और इस पूरे ट्रांजिट के दौरान व्यक्ति को जो है अपनी मेडिटेशन, मंत्र चैंटिंग को बहुत ज़्यादा बढ़ा देना चाहिए और उसका जो भी manasnakshatra है उससे संबंधित रेमेडीज़ को ज़रूर करना चाहिए। और manasnakshatra का जो भी देवता है उसकी आराधना भी इस सब में बहुत मदद कर सकती है और इस तरह से एक ख़राब ट्रांजिट को गुज़र जाने में बहुत मदद कर सकती है। तो इस तरह से manasnakshatra का एनालिसिस जो है हमारा बहुत मदद कर सकता है।
तो ये था मेरा छोटा सा विश्लेषण। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें। हरे कृष्णा।